अब बात करते हैं झारखंड की सियासत की, जिसके लिए आज का दिन बहुत ही अहम है। लाभ के पद के मामले में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को आज इस्तीफा देना पड़ सकता है।
संभावना ये जताई जा रही है कि कानूनी सलाह लेने के बाद राज्यपाल रमेश बैस आज हेमंत सोरेन को अयोग्य ठहराने वाला नोटिफिकेशन जारी कर सकते हैं। ताजा हालात को देखते हुए ranchi में सुबह 11 बजे महागठबंधन की बैठक बुलाई गई है और इसमें झारखंड मुक्ति मोर्चा के अलावा सभी सहयोगी दलों के विधायक भी मौजूद रहेंगे।
वैसे सबकी नजरें इस बात पर टिकी है कि आखिरकार राज्यपाल इस पर क्या फैसला सुनाता है। महागठबंधन उसी के हिसाब से अगला कदम उठाएगा, इसलिए एक बैठक भी हो रही है और बैठक में तय किया जाएगा कि अगर राज्यपाल यह फैसला लेते हैं और सदस्यता रद्द हो जाती है हेमंत सोरेन की, जो कि मुख्यमंत्री है, तो ऐसे में उनके जगह पर ऑल्टरनेट मुख्यमंत्री कौन होगा, किसको यह पद दिया जाएगा।
हेमंत सोरेन के पास क्या-क्या विकल्प हैं, बता रही हैं india tv संवाददाता विजय लक्ष्मी।
झारखंड में सियासी जो गहमा-गहमी है वो बढ़ गई है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने जो रिकमेंडेशन दिया था वो Governor हाउस तक पहुंच चुका है और Governor अभी उस पर लीगल जो है वो एक तरीके से अपनी लीगल टीम से बातचीत उस पर कर रहे हैं और उम्मीद की जा रही है कि आज जो है दिन में कोई फैसला Governor हाउस की तरफ से लिया जाए। बहरहाल उससे पहले 11 बजे के करीब आज यूपीए की बैठक हेमंत सोरेन जो झारखंड के मुख्यमंत्री हैं उनके घर होंगे। यूपीए के तमाम जो घटक दल हैं, कांग्रेस पार्टी है और बाकी जो घटक दल हैं उनके तमाम एमएलए यहाँ आएंगे। तो कोशिश ये हो रही है कि तमाम एमएलए जो हैं वो इंटैक्ट रहें, लेकिन आगे किस तरह का डेवलपमेंट होगा ये सब निर्भर करेगा कि Governor किस तरह का फैसला इस मामले पर सुनाते हैं। अगर तो Governor सिर्फ हेमंत सोरेन को डिस्क्वालिफिकेशन का फैसला सुनाते हैं तो ऐसे में चीफ मिनिस्टर रिजाइन करके दोबारा से ओथ ले सकते हैं, इस तरह की जानकारी सूत्र दे रहे हैं। लेकिन अगर Governor हाउस की तरफ से कहा जाता है कि उनको चुनाव लड़ने से डीबार किया जाता है तो ऐसे में जो डेवलपमेंट है वो बेहद ही अलग होगा, क्योंकि उस स्थिति में चीफ मिनिस्टर चुनाव लड़कर के दोबारा मुख्यमंत्री नहीं बन पाएंगे। तो ऐसे में फिर अगला मुख्यमंत्री कौन होगा उसको लेकर के जो है बातचीत या आगे का जो रणनीति है वो तय की जाएगी। बहरहाल 11 बजे तमाम विधायकों की बैठक यहाँ पर बुलाई गई है, तो सारा जो आगे का डेवलपमेंट है वो इस बात पर निर्भर करेगा कि Governor हाउस से किस तरह का फैसला आता है। क्या Governor हाउस से फैसला जो मुख्यमंत्री हैं अनगढ़ा मामला जो है उसको लेकर के उनको डिस्क्वालीफाई करने का फैसला आता है या फिर चुनाव आयोग उनको चुनाव लड़ने से भी डीबार करता है। आगे की रणनीति जो है वो Governor के फैसले पर ही तय करेगी। कैमरा पर्सन राजेश्वर गुप्ता के साथ विजयलक्ष्मी, india tv, ranchi.
India TV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।